Hello everyone, very good evening and welcome back to our YouTube channel The Exam Cracker. NCERT class six geography का third chapter motion of the earth, पृथ्वी की गतियाँ। इस वीडियो में हम इस चैप्टर को कवर करेंगे। इसके साथ ही पिछले वीडियोस की तरह ही हम हमारे एग्जाम के लिए जो भी इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है वो देखेंगे और इसके साथ ही चैप्टर से रिलेटेड जो भी एक्सरसाइज है, क्वेश्चंस आंसर है, उसे भी हम डिस्कस करते चलेंगे। इससे पहले हम लोगों ने चैप्टर वन एंड टू को कंप्लीट किया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो उसको भी ज़रूर देखिए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पृथ्वी की गति दो प्रकार की है, घूर्णन एवं परिक्रमण। पृथ्वी का अपने अक्ष पर यानी कि अपनी धुरी पर जो घूमना है वो घूर्णन कहलाता है और सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी 1600 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से घूमती है, जिसे हम घूर्णन या फिर परिभ्रमण के नाम से जानते हैं। उसके बाद भी उसे एक चक्कर पूरा करने में 23 घंटे छप्पन मिनट का समय लगता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे घूर्णन और परिभ्रमण एक अर्थ में आएंगे और परिक्रमण जो है इसका अर्थ दूसरा है, तो परिभ्रमण और परिक्रमण में कंफ्यूज नहीं होइएगा। और एक क्वेश्चन यहाँ से ये बन के आता है कि धरती जो घूर्णन करती है वो किस दिशा में करती है, तो ये इंपॉर्टेंट है और इससे पहले एग्जाम में पूछ चुका है। तो धरती पश्चिम से पूरब की तरफ घूर्णन करती है, ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। आगे बात कर लेते हैं कि पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो इसके कक्षीय सतह से 66 एंड हाफ डिग्री का कोण बनाती है। वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं। पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है। पृथ्वी का आकार गोले के समान है, इसलिए एक समय में इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। आगे बात कर लेते हैं, सूर्य की ओर वाले भाग में दिन होता है, जबकि दूसरी भाग में जहां सूर्य की रोशनी नहीं पड़ती है वहां पे रात्रि होती है। और ग्लोब पर वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर से याद रखिएगा। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं कि प्रदीप्ति वृत्त किसको कहा जाता है। तो ग्लोब पर जो वृत्त होता है जो दिन और रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहा जाता है। यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता है, जैसा कि आप चित्र 3.2 में देख सकते हैं। यहाँ पे देख लेते हैं इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रदीप्ति वृत्त है और ये उत्तर ध्रुव और ये दक्षिण ध्रुव है। घूर्णन के काल को पृथ्वी दिन कहा जाता है। यह पृथ्वी की दैनिक गति है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है कि पृथ्वी दिन किसको कहा जाता है। तो घूर्णन घूर्णन जो करती है पृथ्वी, उसका जो समय होता है उसको पृथ्वी दिन के नाम से जानते हैं, जो कि पृथ्वी की दैनिक गति है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सन है और इसका जो प्रकाश, इसकी जो रे है वो डायरेक्ट पृथ्वी पे पड़ रही है। जिस तरफ पृथ्वी पे इसकी रे पड़ती है वहाँ पे दिन होता है, जबकि जिस साइड नहीं पड़ रही होती है इसकी प्रकाश वहाँ पे रात्रि होती है, यानी कि फ्रंट पे दिन होता है और बैक साइड पे इसके रात्रि होती है। यहाँ पे आप देख सकते हो पृथ्वी के अक्ष का झुकाव तथा कक्षीय समतल। तो यहाँ पे पृथ्वी का कक्षीय समतल दिखाया गया है और पृथ्वी के कक्षीय समतल पर लंब। तो ये 66 एंड हाफ डिग्री का कोण बनाता है और ये जो है ये twenty third and half degree का कोण बनाता है। तो ये ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे देख लेते हैं। यहाँ पे कहा गया है कि यदि पृथ्वी घूर्णन न करे तो क्या होगा। तो अगर ऐसा होता है कि पृथ्वी घूर्णन न करे तो जिंदगी समाप्त हो जाएगी सबकी, ऐसे में जीवन संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि सूर्य के तरफ वाले पृथ्वी के भाग पर हमेशा दिन होगा, जिसके कारण उस भाग में गर्मी लगातार पड़ती रहेगी और दूसरे भाग में हमेशा अंधेरा रहेगा एवं पूरे समय ठंड पड़ेगी। इस तरह की अवस्था में जीवन जो है मनुष्य का या फिर किसी भी जीव जंतु का वो संभव नहीं हो पाएगा। आगे बात कर लेते हैं पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है उसे परिक्रमण कहा जाता है। पृथ्वी एक वर्ष या 365 दिन और एक बटा चार दिन में सूर्य का एक चक्कर लगाती है, यानी कि पृथ्वी जो सूर्य का एक चक्कर लगाती है उसमें पृथ्वी को 365 दिन और 6 घंटे लगते हैं। हम लोग एक वर्ष 365 दिन का मानते हैं तथा सुविधा के लिए 6 घंटे इसमें नहीं जोड़ते हैं और वही 6 घंटे चार बार जुड़कर तीन वर्ष बाद लीप ईयर में कन्वर्ट हो जाता है। आगे देख लेते हैं। चार वर्ष में प्रत्येक वर्ष के बचे हुए छः घंटे मिलकर एक दिन यानी कि 24 घंटे के बराबर हो जाती है। इसके अतिरिक्त दिन को फरवरी के महीने में जोड़ा जाता है। इस प्रकार चौथे वर्ष फरवरी माह 28 दिन के बदले 29 दिन का होता है। ऐसा वर्ष जिसमें 366 दिन होते हैं उसे लीप वर्ष कहा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि लीप वर्ष किसको कहते हैं, ध्यान में रखिएगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। आगे बात करेंगे, पृथ्वी पूरे कक्ष में एक ही दिशा में झुकी रहती है। सामान्यतः एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा जाता है। ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। आगे देखेंगे हम, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका होता है। सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है। इसके परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में उष्मा अधिक प्राप्त होती है। ध्रुवों के पास वाले क्षेत्रों में कम उष्मा प्राप्त होती है क्योंकि वहाँ सूर्य की जो किरणें होती है वो तिरछी पड़ती है। उत्तर ध्रुव सूर्य की तरफ झुका होता है तथा उत्तरी ध्रुव रेखा के बाद वाले भागों पर लगभग छः महीने तक लगातार दिन रहता है।
चूँकि उत्तरी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है, इसलिए विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है। 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। क्वेश्चन एक ये बन के आ सकता है आपका कि उत्तरी गोलार्ध में कब सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है, तो ध्यान में रखिएगा 21 जून को। और यहाँ पे बात की गई है उत्तरी गोलार्ध की, तो ये भी अच्छे से ध्यान में रखिएगा। फिर आगे बात कर लेते हैं 22 दिसंबर को दक्षिण ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती है। चूँकि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती है, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन तथा छोटी रातों वाली ग्रीष्म ऋतु होती है। तो बात अगर की जाए उत्तरी गोलार्ध की, तो 21 जून को वहाँ पे सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में 22 दिसंबर को सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है। इसके ठीक विपरीत स्थिति उत्तरी गोलार्ध में होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को दक्षिण अयनांत कहा जाता है। यहाँ पे हमें बताया गया है कि ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस का पर्व मनाया जाता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो कई सारे एग्जाम्स में पूछ चुका है, तो इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री में गर्मी के महीने में क्रिसमस का त्यौहार मनाया जाता है, तो ध्यान में रखिएगा ऑस्ट्रेलिया होगा उसका आंसर। आगे बात कर लेते हैं 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है। इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता, इसलिए पूरी पृथ्वी पर दिन एवं रात बराबर होती है। इसे विषुव कहा जाता है। तो दिन और रात कब बराबर होती है ये देख लें आप, 21 मार्च एवं 23 सितंबर को, और इसको ही विषुव के नाम से जानते हैं। 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है। 21 मार्च को स्थिति इसके विपरीत होती है, जब उत्तरी गोलार्ध में वसंत ऋतु एवं दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है। तो ये एकदम से अपोजिट होता है इन दोनों में, तो ये ध्यान में रखिएगा क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। आगे देखेंगे हम, तो यहाँ पे इस चैप्टर का एक्सरसाइज है, इसको देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कोण क्या है? तो सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी एक ओर झुकी रहती है और पृथ्वी का यह जो झुकाव है वो 66 एंड हाफ डिग्री है। सेकंड क्वेश्चन है कि घूर्णन एवं परिक्रमण को परिभाषित कीजिए। तो घूर्णन पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना घूर्णन कहलाता है और पृथ्वी अपना घूर्णन 24 घंटे में पूरा करती है और इसी से दिन और रात भी होता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। बात करें अगर परिक्रमण की, तो सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहा जाता है और परिक्रमण के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है।
क्वेश्चन थ्री में पूछा गया है कि लीप वर्ष क्या है? तो यह वह वर्ष होता है जिसमें फरवरी माह में 28 दिनों के स्थान पर उनतीस दिन होता है और इस प्रकार लीप वर्ष तीन सौ पैंसठ दिनों की जगह तीन सौ छियासठ दिन का होता है। लीप वर्ष प्रत्येक चार वर्ष के बाद आता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन है कि उत्तर एवं दक्षिण अयनांतों में अंतर बताइए। तो उत्तर अयनांत 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है, जबकि इसी समय दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन तथा सबसे लंबी रात होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। और बात करें अगर दक्षिण अयनांत की, तो 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है और पृथ्वी की यह जो अवस्था होती है वो दक्षिण अयनांत के नाम से जानी जाती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि विषुव क्या है? तो 21 मार्च एवं 23 सितंबर को सूर्य की जो किरणें हैं वो विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती है और इस अवस्था में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता। इसी कारण पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं, जिसे विषुव के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि दक्षिणी गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध की अपेक्षा उत्तर एवं दक्षिण का अयनांत अलग-अलग समय में क्यों होता है? तो जब उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की तरफ झुका होता है तो सूर्य की जो किरणें होती है वो कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है, इसलिए उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है तथा दक्षिणी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। और जब दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका होता है तो सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती है, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु तथा उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। फिर अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि ध्रुवों पर लगभग छः महीने का दिन और छः महीने की रात्रि क्यों होती है? तो जब उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका होता है तो पृथ्वी के अपने अक्ष पर झुके रहने के कारण उत्तरी ध्रुव पर लगातार छः महीने तक सूर्य की किरणें पड़ती रहती है, जिसके कारण छः महीने का वहाँ पे दिन होता है। और दक्षिणी ध्रुव पर छः महीने तक रात्रि होती है, क्योंकि वहाँ पे सूर्य की जो रे है, जो उसका प्रकाश है, वो नहीं पहुँच पाता। ठीक इसी प्रकार जब दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका होता है तो वहाँ छः महीने दिन होता है और उत्तरी ध्रुव पर छः महीने सूर्य की किरणें नहीं पड़ने के कारण रात्रि होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर की गति को क्या कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है घूर्णन, सेकंड परिक्रमण एंड थर्ड झुकाव। तो अभी हम लोगों ने देखा कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है, तो पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर की जो गति है वो परिक्रमण कहलाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सूर्य की सीधी किरणें विषुवत वृत्त पर किस दिन पड़ती है? फर्स्ट ऑप्शन है twenty first March, second twenty first June and third option है twenty second December. Correct answer होगा इसका option one twenty first March.
थर्ड क्वेश्चन है, गर्मी में क्रिसमस का पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान में रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन है Japan, second Bharat and third Australia. Correct answer होगा ऑप्शन ग, ऑस्ट्रेलिया। फिर आगे पूछा गया है कि ऋतुओं में परिवर्तन पृथ्वी की किस गति के कारण होता है? क घूर्णन, ख परिक्रमण एंड ग गुरुत्वाकर्षण। तो पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण दिन और रात्रि होती है, जबकि ऋतु परिवर्तन जो है वो पृथ्वी की परिक्रमण गति के कारण होती है। इसलिए फोर्थ का जो करेक्ट आंसर होगा हमारा वो हो जाएगा परिक्रमण। यहाँ पे खाली स्थानों को भरना है तो इसको देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक लीप वर्ष में दिनों की संख्या कितनी होती है? तो 366 डेज होती है, तीन सौ छियासठ, तो यहाँ पे हो जाएगा 366। अगला क्वेश्चन है आपका कि पृथ्वी की प्रतिदिन की गति को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी की जो प्रत्येक दिन की गति है वो घूर्णन गति कहलाती है, तो यहाँ पे घूर्णन आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर डैश कक्षा में घूमती है। तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर स्थिर कक्षा में घूमती है, तो यहाँ पे स्थिर आ जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन में पूछा गया है कि 21 जून को सूर्य की किरणें डैश रेखा पर सीधी पड़ती है। तो 21 जून को सूर्य की जो किरणें होती है वो कर्क रेखा पर सीधी पड़ती है, तो यहाँ पे कर्क रेखा हो जाएगा। और फिर लास्ट क्वेश्चन है कि डैश ऋतु में दिन छोटे होते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि ठंडी के दिनों में जो दिन होता है वो काफ़ी छोटा हो जाता है, तो यहाँ पे शीत ऋतु आ जाएगा। तो बस ये चैप्टर कंप्लीट होता है हमारा। आपको ये वीडियो कैसी लगी है लाइक कमेंट के थ्रू जरूर बताइएगा और शेयर भी जरूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलते हैं हमारे नए वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।